हेलो बच्चों दिस इज़ कृष्णा वशिष्ठ आप मुझे सुन रहे हैं आपके अपने फेवरेट यूट्यूब चैनल जिसका नाम है tets guru और अगर आपको सीडीपी यानी कि चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पैडागोजी की क्वालिटेटिव वीडियोस अगर आपको चाहिए तो वो वीडियोस आपको मिल जाएंगी tets guru चैनल पर। और अगर साथ में आ, इन दिनों मैं आपको इंग्लिश ग्रामर की वीडियोस बना के बना के दे रहा हूँ, जिसमें मैंने पार्ट ऑफ स्पीच में आजकल जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो है प्रपोजिशंस। प्रपोजिशंस क्या होती हैं, कितने इसके टाइप्स होते हैं, वन बाय वन मैं आपके सामने डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं प्रपोजिशन का जो टाइप हम कवर करेंगे उसे हम कहते हैं preposition of direction. Preposition of direction को अच्छे से समझेंगे। अगर मेरी पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लेलिस्ट बनी हुई है पार्ट ऑफ स्पीच के नाम से, आप जो है वहाँ पर उसको क्लिक करके सारी की सारी you know playlist को देख सकते हैं, वॉच कर सकते हैं और अपने नोट्स बना के पढ़ाई कर सकते हैं। साथ में जैसे कि मैंने आपको बताया C D P, C D P से रिलेटेड अगर आप वीडियोस चाहते हैं तो मुझे कमेंट भी कर सकते हैं। और मैंने तमाम सारे ऑलमोस्ट सारे टॉपिक्स को कवर किया हुआ है। आप जो है ऑलरेडी जो प्लेलिस्ट बनी हुई है चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पैडागोजी की, वो सारी की सारी वीडियोस को आप जो है एग्जीक्यूट कर सकते हैं, देख सकते हैं, वॉच कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं प्रपोजिशन। देखिए इसमें मैं आपको प्रपोजिशन ऑफ डायरेक्शन के बारे में बताऊंगा, लेकिन इसमें मैं आपको थोड़ा सा पहले बता दूं प्रपोजिशन होती क्या है। तो जैसे कि आप आपके सामने डेफिनेशन है, प्रपोजिशन इज़ अ वर्ड, एक प्रकार का वर्ड होता है या फिर ग्रुप ऑफ वर्ड्स होते हैं जो कि किसी नाउन से पहले, प्रोनाउन से पहले, या कोई नाउन फ्रेज है, आ, किसी की डायरेक्शन अगर आपको शो करनी है, टाइम की सेंस आपको बतानी है, प्लेस, लोकेशन, स्पाटियल रिलेशनशिप्स, या फिर किसी भी ऑब्जेक्ट को आपको इंट्रोड्यूस करना है, तो तमाम इन सारी चीज़ों के लिए हम प्रपोजिशन यूज़ करते हैं, you know. तो प्रपोजिशन के टाइप्स बहुत ज़्यादा होते हैं दोस्तों, एग्जाम्पल्स बहुत ज़्यादा होते हैं। कुछ मैंने यहाँ पर you know लिखे हुए हैं, जैसे कि in, at, on, of and to. तो किसी भी चीज़ के लिए प्रपोजिशन, डायरेक्शन के लिए प्रपोजिशन का हमें यूज़ करना पड़ता है, प्रपोजिशन यूज़ करते हैं। You know किसी चीज़ को, किसी ऑब्जेक्ट को इंट्रोड्यूस कराना है तो उसके लिए प्रपोजिशन यूज़ करते हैं। टाइम, स्पेस, प्लेस, सभी के लिए प्रपोजिशन यूज़ होता है। तो ये तो था डेफिनेशन। तो डेफिनेशन तो क्लियर हो गई होगी आपको। मैंने सोचा कि एक छोटा सा मैं ब्रीफ आपको दे दिया करूं, डेफिनेशंस के बारे में बता दिया करूं, इन केस अगर कोई न्यू गाय मेरी वीडियो को अभी देख रहा है, you know उन्होंने उन्होंने पुरानी वीडियो नहीं देखी है तो। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। उसके बाद जो अब आप हमारा जो मेन जो उद्देश्य है, मोटिव है इस वीडियो का, वो हम जो है स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे प्रपोजिशन ऑफ डायरेक्शन एक्चुअली में होता क्या है।
नाम से ही पता चल रहा है डायरेक्शन। ऐसी प्रपोजिशंस जो कि डायरेक्शन बताएं, you know, किसी ऑब-, किसी ऑब्जेक्ट की तरफ पॉइंट आउट करें या फिर डायरेक्शन की सेंस हो। तो, अ, preposition of direction include preposition such as, तो ऐसी प्रपोजिशन जहाँ पे जो हमारा एक्शन हो रहा है वो you know something is headed for directed to somewhere, किसी के प्रति या किसी की तरफ हम देखकर बातें करें या किसी की तरफ, अ, एक का सेंस हो, सरफेस के ऊपर सरफेस के नीचे, you know वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पे समझाऊंगा। तो जो प्रपोजिशन ऑफ डायरेक्शन होती हैं वो जैसे काफ़ी सारे टाइप्स की होती हैं, लेकिन जो famous most of the time जो हम यूज़ करते हैं जैसे कि इन टू हो गया, on, on to, through, to, toward, ये सारे के सारे जो है as a preposition of direction भी यूज़ होते हैं। तो कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, इनमें से कुछ preposition of time, preposition of place में भी यूज़ होते हैं। तो हमने अलग-अलग कैटेगरी बनाई हुई है, तो ऐसा हो सकता है कि एक प्रपोजिशन जो है वो एक से ज़्यादा टाइप के अंदर इंक्लूड हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल टू के साथ ऐसा कई बार आपने होते हुए देखा होगा कि इसको हम प्रपोजिशन ऑफ प्लेस में भी यूज़ करते हैं, प्रपोजिशन ऑफ और डायरेक्शन में भी, you know that is being used. ठीक है, तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। देखो डेफिनेशन क्लियर हो गई होगी आपको। अब हम कुछ एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं ताकि आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। तो यहाँ पर जो पहला एग्जाम्पल आपको दिखाई दे रहा है, we watch the bus disappear into the tunnel. अब देखो यहाँ पर सबसे पहले तो मार्क करें प्रपोजिशन यहाँ पर क्या है। तो यहाँ पर जो बोल्ड लेटर में लिखा हुआ है इनटू, यहाँ पर इनटू प्रपोजिशन है। तो अब यहाँ पर अगर मैं इसको थोड़ा ट्रांसलेट करने की कोशिश करूँ तो कुछ इस तरीके का बनेगा कि we watch, we watch the bus, हमने बस को देखा डिसअपियर होते हुए टनल के अंदर। अब यहाँ पे टनल के अंदर है, तो कोई चीज़ जब you know अंदर की सेंस हो, इनसाइड की सेंस हो, तो वहाँ पर हम इन टू यूज़ करते हैं as a preposition of direction. तो हमने बस को डिसअपियर होते देखा टनल के अंदर, तो वहाँ पे हम एज ए इन टू यूज़ करते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। उसके बाद a fly settled on my bread, तो एक फ्लाई है वो मेरे ब्रेड पे सेटल हुई है। तो इस एग्जांपल में जैसे कि मैंने आपको बताया, a fly settled on my bread, तो जो फ्लाई है वो जो मक्खी है वो कहाँ पर बैठी है, तो यहाँ पर डायरेक्शन की सेंस आ रही है कहाँ पर, तो ब्रेड के ऊपर। तो यहाँ पे एज ए हम इन, इन टू यूज़ नहीं करेंगे, हम यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे, ऑन यूज़ करेंगे। A fly settled on my bread while I was eating it. ठीक है, तो सबसे पहले मैंने आपको बता दिया यहाँ पे प्रपोजिशन ऑफ डायरेक्शन क्या है, ऑन है। ठीक है, तो प्रपोजिशन ऑफ डायरेक्शन यहाँ पर क्या है, ऑन है। उसके बाद नेक्स्ट एग्जाम्पल है, my mom must have put the pumpkin on to someone's else trolley in the supermarket.
अब यहाँ पर ये देखना इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर as a on to use हुआ है as a preposition of direction. My mom must have put the pumpkin on to someone's else. तो यहाँ पर देखो लास्ट एग्जाम्पल में जो फ्लाई सेटल्ड हुई थी वो on to the bread settle हुई थी। यहाँ पे जो पंपकिन उन्होंने पुट किया है उसकी मम्मी ने, वो समवन्स ट्रॉली में पुट किया है। तो यहाँ पे एज ए ऑन यूज हम नहीं करने वाले, you know, हम यहाँ पर ऑन टू यूज करेंगे, ठीक है, on to someone else trolley in the supermarket. Okay, उसके बाद the bullet had gone through his head but he survived. तो यहाँ पर जो एग्जाम्पल है प्रपोजिशन ऑफ direction का वो है थ्रू, कि जो बुलेट है वो कहाँ पर गई, उसके हेड के अंदर गई, मतलब आर पार हो गई। ओके, लेकिन उसने वो सर्वाइव कर गया। तो यहाँ पर जो थ्रू है वो क्या है, direction का काम कर रहा है कि यहाँ पर you know bullet का जो एक्शन है वो यहाँ पर बताया जा रहा है कि एक्चुअली में वो एक्शन कैसे घटित हुआ है, कैसा घटित हुआ है, you know. तो उसके हेड के अंदर से जो बुलेट है वो गो थ्रू कर गई। तो एक्चुअली में यहाँ पर थ्रू क्या है, एज, एज ए प्रपोजिशन है और preposition of direction as a यहाँ पर वो यूज हो रहा है। उसके बाद नेक्स्ट है the teacher has gone to the loo again. The teacher has gone to the loo again. You know sentences are very very interesting by the way. The teacher has gone to the loo again. तो जो टीचर है वो फिर से लू गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो टू है वो एज ए direction यहाँ पर बता रहा है, as a, as a preposition यहाँ पर यूज हो रहा है। और to the loo, you know, जैसे मैं बोलता हूँ I went to the zoo, तो यहाँ पर नॉर्मली वैसे मैं आपको बता दूँ जो आपकी, अ, यहाँ पर गो है, वेंट है या वोंट है, इनके पीछे हमेशा वैसे टू ही यूज़ होता है। नॉर्मली आपने सुना भी होगा इंग्लिश, अ, you know grammar के अंदर जो नॉर्मल आपका वेंट हो गया, जैसे गोन हो गया, गो हो गया, I go to the gym, हम ऐसे नहीं बोलेंगे आई गो जिम, वहाँ पर टू लगाएँगे। तो किसी प्लेस के बारे में अगर हम बता रहे हैं, you know, किसी प्लेस जो वर्ब होती है उसके बाद जो प्लेस है वो प्लेस के ही यहाँ पर डिस्कस हो रहा है। जैसे मैंने बोला I went to the zoo, तो जू क्या एक प्लेस है, तो प्लेस में की तरफ हम जा रहे हैं तो वहाँ पर हम टू यूज़ करते हैं, ठीक है। तो नॉर्मली ये चीज़ें आपको समझनी, you know, वैसे तो स्टार्टिंग में थोड़ा डिफिकल्ट लगता है, लेकिन जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको धीरे धीरे पता चल जाएगा। उसके बाद the snake you know slithered toward the bullfrog. तो यहाँ पर किसकी तरफ जा रहा है वो, you know, किसकी तरफ गया स्नेक, किसकी तरफ गया। तो एक्चुअली मैं यहाँ पर टूवर्ड क्या है, एज ए प्रपोजिशन यूज हो रहा है और specially you know preposition of, uh, direction as a यहाँ पर वो यूज हो रहा है, ठीक है। तो I think आपको क्लियर हो गया होगा प्रपोजिशन ऑफ direction का यूज क्या है, कहाँ पे हम इसको यूज करते हैं नॉर्मली। उसके बाद these preposition shows direction of movement. तो अगर मूवमेंट की, uh, you know discussion हो रही हो तो डायरेक्शन तो खैर शो करते ही है, लेकिन डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट भी शो करते हैं, you know. And some of the preposition use, उनमें से कुछ प्रपोजिशन के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे अवे हो गया, फ्रॉम हो गया, फ्रॉम हो गया, ऑफ हो गया, आउट हो गया। तो ये preposition as a you know direction of movement भी यूज होती हैं। डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट में जैसे अवे हो गया, फ्रॉम, यहाँ पर फ्रॉम दो बार रिपीट हुआ है, away from, sorry away from है यहाँ पर कंप्लीट जो वर्ड है, फ्रॉम ऑफ आउट। तो एग्जाम्पल देख लेते हैं इनके भी। जैसे पहला एग्जाम्पल है, he wanted them to keep, wanted them to keep away from his apple tree. ठीक है, he wanted them to keep away from, तो यहाँ पर मूवमेंट हो रही है अवे फ्रॉम, कहाँ से? एप्पल ट्री से वो उनको अलग करने की कोशिश कर रहा है, यू नो, इनको सेपरेट करने की कोशिश कर रहा है। तो that is direction of movement. उसके बाद the two tigers walking around are reported to have escaped from the circus. कहाँ से टाइगर जो है गायब हुए, कहाँ से उन्होंने एस्केप किया? फ्रॉम सर्कस, सर्कस से किया। तो डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट है again. The strong wind, sorry, the strong wind blew the wig of his head. दो जो काफ़ी जोर से हवा चल रही थी उसने उसके हेड पे से जो हेड है वो उड़ा दिया। तो ऑफ आएगा यहाँ पे क्योंकि डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट की बात हो रही है। Everyone ran out the door, कहाँ से, कहाँ से भगे, यू नो डोर से, तो आउट, आउट क्या हो गया यहाँ पे एज ए डायरेक्शन यहाँ पर यूज हो रहा है, मूवमेंट की बात हो रही है। तो कुछ एग्जांपल्स मैंने दोस्तों आपको करवाए हैं preposition of direction as a movement भी यूज़ करते हैं इसे, एंड जो प्रपोजिशन एज ए आपकी डायरेक्शन यूज़ होती है वो तो मैंने आपको खैर बता ही दिया है कि ऐसी preposition you know those are being used as to show the direction, like what we say into, on, on to, through, to, towards. तो ऐसी प्रपोजिशन एज ए डायरेक्शन के लिए हम यूज़ करते हैं। आई होप कि आपको आज का लेक्चर काफ़ी अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा है तो in case if you have not subscribed my channel please do subscribe, because आपका एक एक सब्सक्रिप्शन और एक एक लाइक या शेयर मुझे काफ़ी मोटिवेट करता है। और अगर आपके मन में कुछ क्वेश्चन है तो please do ask and leave your question in in into the comment box. ठीक है, तो अब मैंने इन टू बोला है यहाँ पर, देखो एज ए प्रपोजिशन डायरेक्शन भी मैं यूज़ कर रहा हूँ, into the comment box. Thank you very much दोस्तों इस यू नो वीडियो लेसन को सुनने के लिए धन्यवाद। आगे मैं कोशिश करता रहूँगा ऐसी वीडियोज़ आपके लिए और रिकॉर्ड करूँ। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।